2024 के नतीजे में यूपी में bjp को इस बार बड़ा झटका लगा है। समाजवादी पार्टी को 37 सीटें जबकि भाजपा को 33 सीटें मिली हैं। भाजपा को 2024 के आम चुनाव में पिछली बार की तुलना में 29 सीटों का नुकसान हुआ है। ऐसे रिजल्ट आने के बाद यूपी में सरकार एक्शन मोड में आ गई है और 48 घंटे के अंदर कई बड़े फैसले लिए हैं। यही नहीं, cm yogi के निर्देश पर खाकी भी फुल एक्शन मोड में दिखाई दे रही है। प्रदेश के 13 जिलों में पुलिस और बदमाशों के बीच करीब 16 मुठभेड़ हुई हैं। इनमें 2 बदमाश ढेर हो गए हैं जबकि 16 बदमाश घायल हो गए हैं। 5 जून को पुलिस ने जौनपुर में 1 लाख के इनामी बदमाश प्रिंस सिंह को मार गिराया। प्रिंस पर हत्या, लूट और डकैती के 37 मुकदमे दर्ज थे। 6 जून को मुजफ्फरनगर में 2 लाख का इनामी बदमाश नीले पुलिस एनकाउंटर में ढेर हो गया। मुठभेड़ में उसके सीने में गोली लगी और इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। ऐसा नहीं है कि सिर्फ खाकी ही एक्शन ले रही है, खाकी पर भी एक्शन हो रहा है। लापरवाही और भ्रष्टाचार करने वाले पुलिसकर्मियों पर बड़ा एक्शन लिया गया है। आंकड़ों के मुताबिक 61 पुलिसकर्मी सस्पेंड और लाइन हाजिर किए गए हैं। मामला सिर्फ क्राइम कंट्रोल तक ही नहीं रुका है। लोकसभा चुनाव में विपक्ष ने बेरोजगारी को प्रमुख मुद्दा बनाया था। अब cm yogi ने खाली पदों को भरने के आदेश जारी किए हैं। सीएम योगी आदित्यनाथ ने 6 जून को सभी अपर मुख्य सचिव और प्रमुख सचिव स्तर के अधिकारियों की बैठक की। इस बैठक में पूरा जोर सरकारी विभागों के खाली पदों को भरने पर दिया गया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सीएम ने अफसरों से कहा, नियुक्ति प्रक्रिया में सरलता के लिए ऑनलाइन आवेदन की व्यवस्था लागू की गई, उसका उपयोग करें। चयन आयोग से संपर्क बनाएं, त्रुटिपूर्ण आवेदन न भेजें। cm yogi की बैठक में सिंगल यूज प्लास्टिक और स्ट्रीट डॉग पर भी बातचीत हुई। cm yogi ने कहा, सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध कड़ाई से लागू किया जाए। सेफ सिटी परियोजना से जुड़े कार्य समय पर पूरे किए जाएं। नगरों में कहीं भी पेयजल संकट नहीं होना चाहिए। स्ट्रीट डॉग की समस्या का स्थायी समाधान तलाशा जाना चाहिए। यही नहीं, cm yogi आदित्यनाथ ने बैठक में कहा, तेज गर्मी और लू का मौसम चल रहा है, ऐसे में पूरे प्रदेश में गांव हो या शहर, कहीं भी अनावश्यक बिजली कटौती नहीं होनी चाहिए। बिजली तभी कटे जब बहुत जरूरी हो। ट्रांसफार्मर जलने, तार गिरने, ट्रिपिंग जैसी समस्या का जल्द से जल्द निस्तारण होना चाहिए। अधिकारी फोन अटेंड करें, कहीं भी विवाद की स्थिति नहीं बननी चाहिए। यदि ऐसा हो तो वरिष्ठ अधिकारी तुरंत मौके पर पहुंचे। बता दें कि साल 2014 के इलेक्शन में यूपी में bjp को 72 सीटें मिली थीं, जबकि साल 2019 में 62। इस बार bjp को यूपी में सिर्फ 33 सीटें मिली हैं। इसे bjp के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। कहा तो यहां तक जा रहा है कि इसी वजह से bjp इस बार अकेले बहुमत तक नहीं पहुंच सकी। अब cm yogi के इस एक्शन का आगे क्या असर होता है ये तो समय बताएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बने रहिए न्यूज़ नेशन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर।